नमस्कार दोस्तों, माजा टेकनिकल चैनल में आप लोग का स्वागत है वीडियो का टाइटल और थम्दल देकर आप लोग समझ गए होंगे किस वीडियो के अंतरगत आप लोग क्या सिखने वाले हैं अपने YouTube वीडियो या फिर किसी वीडियो का इंट्रो कैसे बनाते हैं वहाज लाइब इस वीडियो में हम आपको दिख्लाने वले हैं देखिए सबसे पहले यहां समझ लेज़ेगी इंट्रो बनाने का कई सारा तरीका है जहां से जाकर आप इंट्रो बना सकते हैं एक सबसे पहला जो सब्टेयर आप एउज करते हैं यादने एडिटिंग के लिए जिस भी आप वीडियो एडिटिंग सब्टेयर का एउज करते हैं वहाँ पे इंट्रो बनाने का आफसन आता है तो वहाँ पे अगर आप इंट्रो बनाते हैं तो वह आप खुद का क्रियेटि तो YouTube पर भी कई सारा आपको इंट्रो मिल जाता है जिसको आप डाउनलड वहां से करके और वहां पे सिर्फ क्या होगा धाच्या बना हुआ रहेगा यानि कि वीडियो बना हुआ रहेगा उस पे सेप बना हुआ रहेगा आप वहां पे अपने वीडियो आपका टाइटल होगा जो भी आप वहां पे टेक्स्ट करना चाहते हैं वह आप अपने वीडियो एडिटिक सब्ट्वेयर पे जाके वहां पे टेक्स्ट कर सकते हैं लोगो जो आपको लगाना है वह लगा सकते हैं तो यह हम लाइब आपको दिखला कर यूटूब पे बताने वाले भी है कि वहां पे कौन सा वीडियो आप फिर इउच कर सकते हैं यह दूसरा पॉइंट रहा है और तीसरा पॉइंट यहां पे यह आ आ जाता है इंट्रो बन कर देती हैं यहां पे फर्क क्या हो जागा कि हम जितना भी इंट्रो को सर्च किये एक भी इंट्रो अभी हमें ऐसा नहीं मिला जो विदाउट वाटर मार्क था यानि कि अगर जिस भी आप इंट्रो को वहां पे बनाने जाते थे फ्री वाले की बात कर रहे हैं अगर आप व वहां पर text किया हुआ रहेगा लेकिन यहां पर problem यह होता है कि कई सरा वीडियो ऐसा होता है कि जब हम अपनी बीडियो का या फिर जो मेरा चैनल का नाम है वो text करते हैं डालते हैं बरा सा तो watermark जो है वो काश्च आपको बनाना है और बद्धीयर लिगि सब्सक्राइब अलुछ लूत्ता कुन लगोगati अपने लोगोर छोता है और दूसेल चाइंल का आपको मिल जागा लेकिन जो वीडियो का धाचा होता है वो company के तरफ से यानि की website के तरफ से already वहाँ पे कई सारा बना हुआ होता है तो आप select करके वहाँ पे डाल सकते हैं तो कैसे करना है हम आपको अपने computer के screen पे लेकर चलते हैं और वहाँ पे पहले YouTube वीडियो पे दिखा कैसे क्यूं से website है जहाँ पे आप को यहाँ पे बनाना है तो हम live लेकर चलते हैं अपनी computer पे आपको वहां पे दिखुछा हुआ है कि कैसे कॉझे आपको क्रते है देखिए अभी हम आपको online बताते हैं कि online intro कैसे बनाना है तो सबसे पले आपको Google पे जाना है और Google पे जाके क आप सर्च किजिए render forest जैसा कि देखिए हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे render forest टाइप करके आप इंटर कर दीजे और इंटर करेंगे तो इस तरीके का page आपके सामें open होकर आगे जागा है यहाँ पर देखिए render forest करके title बना हुआ है उस पर जाके आपको click करना है क्लिक करेंगे तो यह page पर लेकर आएगा और यहाँ पर देखिए online video animation logo and website maker टेक्स्ट किया हुआ है डाला हुआ है नीचे आपको get started का option मिल जाता है उस get started वाले option पर जाके आपको click कर देना है जैसे ही click करेंगे यहाँ पर 4 option आपको मिलेगा logo, video, website और mock-up चुकि यहाँ पर हमको video intro बनाना है तो video वाले option पर जाके हमको click कर देना है click करेंगे तो create video का option है वहाँ पर जाके आप click किजे और जब इस पर click करेंगे तो आपको कई सारा casting यहाँ पर मिल जाएगा उनका भी जो casting है इसी तरह की का है दो color में आपको यहाँ पर आएगा यह जो बॉल गिर रहा है एक rate और एक blue तो इस पर हम click कर देते हैं sound जो है चुकि हम यहाँ पर बंद कर दिये हैं आगे जो है हम आपको sound यहाँ पर दिखाएंगे कि क्या इसका sound है तो यहाँ पर हम आप कास्टिंग बना सकते हैं यहाँ पर लोगो आप अपना बना सकते देखिए इस तरीके से यह वीडियो स्टार्ट हो रहा है अब देख सकते एक बार rate और एक बार बोलनों यहाँ पर देखिए नीचे create now का option आपको मिल जाता है create now वाले option पर जाके आपको click करना और यहाँ प आप यहाँ पर title बना सकते हैं जो भी आपके YouTube चैनल का नाम है या फिर जीस नाम से आपको बनाना है वहाँ पर देखिए add text का उपर option है तो यहाँ पर www.rendorforest.com यहाँ पर आपका text आ जागा यानि कि add text में जो भी आपके YouTube चैनल का नाम डालेंगे तो यहाँ पर text हो जाएग का size 120% है तो size यहाँ पर डाल दिये हैं यहाँ पर देख सकते हैं चैनल का नाम यहाँ पर आ चुका है और add image वाले option पर जाके आपको योर logo hair का option है वहाँ पर आप अपना image लगा सकते हैं तो add वाले option पर क्लिक करना और याद कीजिए यहाँ पर एक चीज आपको समझना है कि PNG format में आपको अपना image रखना है JPG में नहीं PNG format में जिसका background ब्लैंक होता है और direct image आपको यहाँ पर लग जागा तो एक image हम अपना रखे हुए हैं यहाँ से देखी यह देख सकते हैं बिल्कुल PNG format है जिसके background में कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम डाल देते हैं यहाँ पर करना प्लस वाले option पर क्लिक किजे माइनस करेंगे तो size logo का जो है छोटा हो जाएगा तो इस तरीके से बगल में देखिए यह moving का option है यानि की image को rotate अगर आपको करना है तो यहाँ से rotate कर सकते हैं बाकी हमें कुछ करना नहीं है तो confirm आले option पर जागे क्लिक कर देते हैं और देखिए वीडियो आपका बन चुका है और यह preview उपर देख सकते हैं जाए आक और सर्मूब करा रहे प्रिवीव वाले option पर क्लिक किजे यहाँ बाई high quality और free preview यानि कि अगर आपको high quality full HD बनाना है without waterpark तो यह आपको purchase करना परेगा चुकि हम यहाँ free वाले में क्लिक कर रहे यहाँ पर आपको sign in करने के लिए बोलेगा तो आप जागे sign in हो जाएगा देखिए हम उपर sign in हुए है इसलिए मेरा नाम दिखा रहा है हम अल्रेडि मेरा email id जो था खुला था Google पर इसलिए यहाँ पर option नहीं आया है आपको sign in option करने के लिए बोलेगा तो sign in कर लेजिएग हो गया है और automatic यह वीडियो आपका यहाँ पर चालू हो जागा जैसा कि देखिए यह वीडियो बनके त्यार हो चुका है हम आपको यहाँ पर open करके दिखा देते हैं यहाँ पर देखिए नाम लिखे हुआ है company का तो यहाँ पर आप अपना खुद का brand लगा लिजेगा आप खुद का नाम यहाँ पर डाल दीजेगा तो पता नहीं चलेगा पपली को देखिए इस तरीके से जो है यह आपका बनके त्यार हो चुका है यह देख सकते हैं आप यहाँ पर तो सेम जो है इस आनलेलबी की तुरह है और इसको डाउनलोड कैसे करना है नीचे देखिए यह यहाँ पर डाउनलोड का अप्शन आ जाता है उस पर जब क्लिक करेंगे तो यह जो है वीडियो आप डाउनलोड आपके कंप्यूटर या फिर मोबाइल पर जहां पर भी आप बना रहें कर सकते हैं देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आउट्पूट फ्री करके इस वीडि बनाने का तरीका आप देख सकते हैं दूबार हम आपके चलम करके दिखा रहें तो इस तरीके से आप online बना सकते हैं और दूसरी चीज हम आपको YouTube पे दिखाते हैं कि YouTube पे दर्मली आप YouTube पे जाए पेज उपन किजिए और यहाँ पे आप सर्च कर देजे कि royalty free intro video ठीक है तो कई सारा यहाँ पे देख सकते हैं top 10 intro templates यह सब जो है royalty free है यानि कि इसमें लगवग 10 intro है जो आपको अच्छा लगेगा वो आप इसमें से cutting करके निकाल लेजे और अपने video editing software पे जाके सिर्फ उस पे आपको अपना जो logo है या फिर जो नाम डालना है वो डालके आप इस video को यूज कर सकते हैं जो कि बिल्कुल free देख सकते हैं no copyright यह सब देख सकते हैं तो यहाँ पे इस video को आप बखो भी यूज कर सकते हैं जो कि बिल्कुल free है